जो आक्पा के नितित में मोदी जी के जो सरकार है ये सरकार जिस तरह से एक के बाद एक जन विरोधी और देश विरोधी सिधान्तों पर अमल कर रही है और जो एक के बाद एक जन विरोधी सिधान्त ले रहा है चार दिन तो क्या ऐसा लगता है कि 355 दिन रास्ता में उतर कर गी सरकार का परतिबात करना पड़ेगा मैं आदर नहीं है ममता बेनर जी को कुटी-कुटी परणाम करना चाहता हूँ जिनोंने सही सहमे में सही फैसला किया है और पिछले 6 जुलाई से लेकर 13 जुलाई लगातार पुरे पच्छिप मंगाल में ममता बेनर जी के आदर्श पर बार बार ये बात कहता हूँ उनके आदर्श वो सबसे पहले ममता बेनर जी के सामने में सबसे पहले रहता है आदर्श और उनकी पूरी राजनितिक जीवन में वो आदर्स के साथ कभी समझोता नहीं करती है जब जब इस मुल्क में जनवी रोधी पॉलिसी चाहिए वो किंद्रे सरकार हो राज्य सरकार ने लिया है ममताव एनरजी ने अपने सिध्धानतों और अपने आदर्सों के अधार पर रास्टे में उतर कर जनता जनादन के बीच तहरीक की हैं अंदूलन की है और अंदूलन की परतीग है ममताब एनरजी जद्धो जहत की परतीग है ममताब एनरजी शंग्राम की परतीग है ममताब एनरजी और हम सब सिपाही उनसे यह सीका है लडाई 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 चाय लडाई कोरे वास्ते चाय आज इस करुणा वार जंता के साथ मिलकर आम जंता के लिए जमीनी सते पर उतर कर चाहे वो रासन का कोपन हो चाहे वो रासन का डिस्टिबिशन हो चाहे लोगों को माक्स का तक्सिम करना हो या लंगर के जरीया खाना खिलाने का मामला हो या लोगों को विदार करने का मामला हो ट्रीटमेंट करने क मामला हो लगतार चार साले चार मैना से अगर पच्ची मंगाल के सरजमी पर अगर उतर के कोई काम कर रहा है तो थिनमूल कांग्रेस मम्ता बनर जी से लेकर हमारे आदरनिय सुबरतोबक्षी फराध हक्यम साथ अभी से एक बनर जी से लेकर आधर निये सुधी बंदबादिया जी जो के मसूर और मारूब और एक अधावर लीडर है दस लोगों का नाम परल्लमिन्ट में अगर आज मौजूदा सुरत अलमेर टॉप 10 में अगर है तो सुधी बंदबादिया उनके 39 में सुमीता बक्षी के 39 में हम लोग उत्तर कलकता हम लोग 49 नमबर वार्ड में भी दिलो जान से लोगों के खिदमत कर रहे हैं और जब ममताव एनरजी का पैगाम आया हम लोग तक कि इस हालत में एक तरह लोगों को रहतकारी पहुँचाने का काम चल रहा है दूसरी तरह पैट्रॉल और डीजल का जो दाम बढ़ा है उसके खिलाब तहरीख हम लोग कर रहे हैं मैं आप से यह कहना चाहता हूँ मैं सवाल आप से करना चाहता हूँ पैट्रॉल डीजल का दाम 23 मरतबा लगातार 223 मरतबा इंदुस्तान के अजादी के 75 साल में पहली मरतबा लगातार 223 मरतबा पैट्रॉल का दाम बढ़ाये गया है आज 75 साल के इतिहास में नहीं हूँ आज पहली बार डीजल पैट्रॉल से भी ज़्यादा महेंगा हो गया है डीजल के दाम बढ़ाये गया है पेट्रोल के दाम बढ़ाये जा रहे हैं, बार बार बढ़ाये जा रहे हैं, कराशन तेल को प्राइबिटाजेशन करने की कोशिश हो रही है, मैं आप से ये बात पुछना चाहता हूँ, आज भी इंदुस्तान में लोग 7 फीसर से 65 फीसर लोग कराशन तेल पर निर्वर है, अगर कराशन तेल का दाम बढ़ेगा, कुकिंग गेस का दाम बढ़ेगा, पैट्रोल का दाम बढ़ेगा, डीजल का दाम बढ़ेगा, तमाम चीजों की किम्ते बढ़ेगी, चावल महंगा होगा, क्यों महंगा होगा, साख सबजी महंगा होगा, चीनी नमक महंगा होगा, द प्राइविटाइजेशन के नाम पर रेल को विक्री किया जा रहा है विसनेल को बेजने की कोशिश हो रही है कोईल इंडिया को बेजने की कोशिश हो रही है बैंक को प्राइविटाइजेशन करने की बात हो रही है हवाई जहांस को प्राइविटाइजेशन करने की बात हो र जतना मोधी जी जमाने में बढ़ रहा है कौन देगा इसका जवाब एक तरह हमारे मुल्क में हम गर्ब करते हैं कि हमारा मुल्क नौजवानों का मुल्क है आज मुझे दुख होता है शर्म होती है कि आज हमारा मुल्क दुनिया में बेरुजगारों का मुल्क है में आएंगे अब लोगों ने भी आप नारा देना शुलू कर दिया है 15-15 लाग रुपया दो वरना अब जाओ 15-15 लाग रुपया भीजवाओ वरना अब जाओ एक सौधीन में आपने कहा था कि महंगाई को काबू में करेंगे आज 6 साल हो गया महंगाई आज आसमाने से बात कर रही है हमारे देश के 75 साल के इतिहास में हिंदोस्तान इतना महंगाई नहीं हुआ था जतना महंगाई आज हो रहा है मैंने कल भी कहा था अब भी कहता हूँ कि ये महंगाई मोदी को महंगा पड़ेगा कैसे समय में पेट्रल काताम बढ़ाया गया कैसे समय में डीजल काताम बढ़ाया गया कैसे समय में कोकिंग गैस काताम बढ़ाया गया समय में जब हिंदुस्तान के लोगों के पास रोज़गार नहीं है कि लोगों के पास काम नहीं है चालीस करोल माइगरेन लेवर मजदूर बड़े अफसोसनाग वाकिय हुए हमारे देश में हमारे देश का मजदूर रास्ते में बच्चा मर गया रास्ते में बीवी मर गई पाउ में छाड़े पड़ गए भूक के मारे तलब तलब के पाउ में छाले लेकर किसी तरह से अपने गाउं में पहुँचे है 40 कलोर लिवर मजदूर जो महाजिरीन मजदूर है उनका क्या होगा